भारतिय कुष्टी महासंग में मचा दंगल थमने का नाम नहीं ले रहा। प्रतिक लिया भी सामने आई हैं। उन्होंने पहलवानों के धरने को खेल के लिए गलत करा दिया है। पीटी उशा के इस बयान से धर्ना दे रही पहलवानों को गहरा आगात पौचा है। पीटी उशा के बयान पर पहलवान साक्षी मलिक ने कहा के यह सुन कर बहुत दुख हुआ क्योंकि एक महिला खिलाडी हो कर वे महिला खिलाडीों की नहीं सुन रही है। हम बच्पन से उनको फॉलो करते आ रहे हैं। उनसे प्रेविद भी हुए हैं। इतना अच्छा किया है। लेकिन हमने कहा अनुशाशन दिल्टा कर दू हम तो शांती से यहां बैठे हैं। अगर हमारी सुनवाई हो जाती तो हम यहां बैठते भी नहीं। तीन महीं ने इंतिजार करने के बाद हम यहां बैठे हैं। इस दोरान साक्षी मलिक की आँखें नम दिखाई दूसरी और पीटी उशा के बयान पर विनेश बोगाट में कहा कि अगर हम सडक पर बैचे हैं तो हमारी कुछ मजबूरी रही होता है यह बात सुनके बहुत दुख हुआ क्योंकि एक महिला की राड़ी हो कि वो महिला की लाड़ी हो कि मही सुरूच है हम बचपन से उनको फोलो करते आए हैं कही ना कहीं उनसे इंस्पायर भी हो है कि उन्होंने देश के लिए इतना अच्छा किया है और हमें उनसे प्रेलना भी मिली है लेकि में एक महीला हो कि अगर यह बात बोल सकते हैं तो मतलब कांगां डिसिप्लिन कर दिया हम तो शांती से यहां बैटे हैं और हम बैटे भी नहीं है अगर हमारी सुनवाई हो जाती तो चाहे खेल मंत्रा ले हो या आई ओ ए किसी ने हमारी नहीं सुनी तब हम जंता के सामने आये हैं कि हमारी कोई सुन नहीं रहा पीटी उशा को हम खुद आईकॉन मानते थे मैंने उनको फोन भी किया कि मैं अपना दर्द साजा कर सकूँ पर उन्होंने फोन नहीं उठाया हम तीन महीने से इंतजार कर रहे हैं इधर पहलवानों के धरने पर गुर्वार को केंद्रिय मंत्री अनुराग छाकुन ने कहा कि कुछ खिलाड़ी अगर जंतर मंतर पर पैचे हैं उनके साथ किस ने बात की मैं 12 घंटे उनके साथ बैठा उनकी बात सुनी कमेची बनाई हम न करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले